आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 18 जून को वाराणसी से पीएम किसान के तहत बीस हजार करोड़ रुपए की सत्रहवीं किस्त जारी करेंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा, शिप्रा तीर्थ परिक्रमा पुरातात्विक और आध्यात्मिक स्थलों के महत्व को सहेजने और संवारने का माध्यम बनेगी। केंद्रीय दूरसंचार मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने ग्वालियर में पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा का वर्चुअली शुभारंभ किया और जल गंगा संवर्धन अभियान के तहत प्रदेश में लगातार कार्यक्रमों का आयोजन जारी। अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने आज नईदिल्ली में कहा कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 18 जून को पीएम किसान सम्मान निधि योजना के तहत लगभग बीस हजार करोड़ रुपए की सत्रहवीं किस्त जारी करेंगे। वाराणसी में आयोजित कार्यक्रम से प्रधानमंत्री कृषि सखियों के रूप में तीस हजार से अधिक स्वयं सहायता समूहों को प्रमाण पत्र भी प्रदान करेंगे। श्री चौहान ने कहा कि किसान सम्मान निधि 24 फरवरी 2019 को शुरू की गई एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है, जिसका उद्देश्य उच्च आय की स्थिति के कुछ बहिष्करण मानदंडों के अधीन सभी भूमि धारक किसानों की वित्तीय आवश्यकताओं को पूरा करना। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि 18 जून को कई केंद्रीय मंत्री किसानों से बातचीत करने और उनमें विभाग की विभिन्न योजनाओं के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए 50 कृषि विज्ञान केंद्रों का दौरा करेंगे और वर्चुअली कार्यक्रम से जुड़ेंगे। उन्होंने कहा कि देश भर से लगभग 2.5 करोड़ किसान इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने अपनी इटली यात्रा को सार्थक बताया है। आज सवेरे इटली से नईदिल्ली वापस आने के बाद उन्होंने एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि यह एक महत्वपूर्ण जी सेवन शिखर सम्मेलन था, जहां उन्होंने विश्व मंच पर भारत के दृष्टिकोण को प्रस्तुत किया। विदेश मंत्रालय ने कहा कि इस यात्रा में जी सेवन संगठन के अंतर्गत प्रमुख वैश्विक मुद्दों पर सार्थक बातचीत हुई। इस दौरान शिखर सम्मेलन में भाग लेने वाले देशों के साथ भारत की साझेदारी प्रगाढ़ हुई है। श्री मोदी ने इटली के अपुलिया में कल जी सेवन शिखर सम्मेलन में सत्र को संबोधित किया। उन्होंने भारत के ऊर्जा उपयोग में परिवर्तन के बारे में बताते हुए कहा कि इसका, इसकी परिकल्पना, उपलब्धता, पहुंच, सामर्थ्य और स्वीकार्यता पर आधारित है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आज उज्जैन में शिप्रा तीर्थ परिक्रमा का शुभारंभ किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि मां शिप्रा तीर्थ परिक्रमा केवल यात्रा नहीं, यह क्षिप्रा तट पर स्थित पुरातात्विक आध्यात्मिक स्थलों के महत्व को बढ़ाने, सहेजने, संवारने का माध्यम बनेगी। मुख्यमंत्री ने रामघाट पर क्षिप्रा की पूजा अर्चना, अभिषेक और आरती कर ध्वज का पूजन किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि जल गंगा संवर्धन अभियान के तहत प्रदेश में जल और पर्यावरण संरक्षण, नदी पुनरुद्धार और पौधारोपण के कार्य किए जा रहे हैं। मुख्यमंत्री ने एक अन्य कार्यक्रम में उज्जैन में खुली जेल कॉलोनी भैरवगढ़ का लोकार्पण किया। यहाँ बीस बंदी क्षमता की खुली जेल का निर्माण किया गया है, जिसमें बंदी अपने परिवार सहित निवास कर सकेंगे। इस खुली जेल की निर्माण लागत तीन करोड़ पच्चीस लाख अड़तालीस हजार रुपए है। अठारहवीं लोकसभा का पहला संसद सत्र इस महीने की 24 तारीख को शुरू हो रहा है। संसदीय कार्य मंत्री किरण रिजिजू ने आज कहा कि सरकार संसद की कार्रवाई सुचारू रूप से चलाने के लिए सभी राजनीतिक दलों और सदस्यों के साथ मिलकर काम करने को तैयार है। श्री रिजिजू ने कहा कि संसद के पहले सत्र में नवनिर्वाचित सांसदों को शपथ दिलाने, लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव और फिर संसद के दोनों सदनों में राष्ट्रपति का अभिभाषण होने की परंपरा है। साहित्य अकादमी ने इस वर्ष के साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार और साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार की घोषणा की। साहित्य अकादमी बाल साहित्य पुरस्कार के लिए 24 लेखकों और साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार के लिए 23 लेखकों का आज चयन किया गया है। सभी चयनित लेखकों को पचास हजार रुपए और एक ताम्रपट्टिका भी प्रदान की जाएगी।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, एक्स प्लेटफॉर्म और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot in पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। केंद्रीय दूरसंचार मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने आज ग्वालियर में पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा का वर्चुअली शुभारंभ किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि पर्यटन वायु सेवा के प्रारंभ होने से प्रदेश में पर्यटन की संभावनाओं को और मजबूती मिलेगी। इसके माध्यम से प्रदेश के आठ शहरों ग्वालियर, भोपाल, इंदौर, जबलपुर, रीवा, उज्जैन, सिंगरौली और खजुराहो को हवाई सेवा के माध्यम से जोड़ा गया है। राजमाता विजयाराजे सिंधिया विमानतल महाराजपुरा में आयोजित कार्यक्रम अवसर पर उद्यानिकी और सामाजिक न्याय मंत्री नारायण सिंह कुशवाहा और पर्यटन, संस्कृति और धार्मिक राज्य मंत्री धर्मेंद्र सिंह लोधी भी शामिल हुए। पंचायत और ग्रामीण विकास मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने आज जनपद पंचायत कुरई के बावनथड़ी नदी के उद्गम स्थल पहुंचकर जल गंगा संवर्धन अभियान अंतर्गत आयोजित कार्यक्रम में पौधारोपण किया। इस अवसर पर मंत्री ने स्थानीय ग्रामीणों से प्रदेश शासन द्वारा संचालित जल गंगा संवर्धन अभियान की जानकारी देते हुए सभी तरह के जल स्रोतों और पर्यावरण के संरक्षण संवर्धन करने की बात कही।
देवास जिले में जल गंगा संवर्धन अभियान वृहद स्तर पर संचालित किया जा रहा है। इस अभियान के तहत नदी, नालों और ऐतिहासिक और पारंपरिक जल संरचनाओं, तालाब, झील, कुआं, बावड़ी आदि के संरक्षण, पुनर्जीवन के लिए कार्य किया जा रहा है। इसी कड़ी में देवास जिले के ग्राम हरनावदा, शुक्रवासा, कणाबुर्जुग, अजवास, जियागांव, गंधर्वपुरी सहित अन्य ग्रामों के स्व सहायता समूह की महिलाओं द्वारा स्वच्छ पर्यावरण और पौधारोपण को बढ़ावा देने के उद्देश्य से सीड बॉल बनाने का काम शुरू किया है। नीमच जिले में जलगंगा संवर्धन अभियान के तहत आज एसडीएम प्रीति संघवी की उपस्थिति में जन अभियान परिषद के सहयोग से बालाजी मंदिर में सफाई हेतु श्रमदान किया गया, साथ ही पौधारोपण भी किया गया। अशोकनगर जिले में अभियान के अंतर्गत जल संरचनाओं को संरक्षित करने के लिए जीर्णोद्धार कार्य किए जा रहे हैं। पर्यटन नगरी चंदेरी के ग्राम मुरादपुर में स्थित प्राचीन छोटी बत्तीसी बावड़ी की आज साफ सफाई कर श्रमदान किया गया। भारत सहित दुनिया भर से 20 लाख से अधिक हज यात्री आज सऊदी अरब पहुंचे हैं। इस वर्ष हज यात्रा में भारत से एक लाख पिचहत्तर हजार से अधिक लोग गए हैं। इनमें से एक लाख चालीस हजार हज यात्री भारतीय हज समिति के माध्यम से और लगभग पैंतीस हजार निजी संचालकों के माध्यम से गए हैं। इस साल पांच हजार से अधिक भारतीय महिला हज यात्री बिना मेहरम या पुरुष अभिभावक के हज यात्रा पर गई हैं। केंद्रीय विधि और न्याय मंत्रालय कोलकाता में कल आपराधिक न्याय प्रणाली के प्रशासन में भारत का प्रगतिशील पथ इस शीर्षक से एक सम्मेलन का आयोजन करेगा। इस सम्मेलन का उद्देश्य तीन नए आपराधिक कानूनों की विशेषताओं को बातचीत और प्रश्नोत्तर सत्र के माध्यम से सामने लाना है। पिछले वर्ष दिसंबर में राष्ट्रपति से मंजूरी प्राप्त होने के बाद यह कानून अगले महीने की पहली तारीख से लागू होंगे। अब कुछ समाचार संक्षेप में। छिंदवाड़ा जिले की अमरवाड़ा विधानसभा में उपचुनाव के लिए नाम निर्देशन पत्र जमा करने के दूसरे दिन 15 जून को आज एक अभ्यर्थी द्वारा नाम निर्देशन पत्र जमा किया गया। 16 और 17 जून को सार्वजनिक अवकाश होने के कारण नाम निर्देशन पत्र नहीं जमा किए जाएंगे। देवास में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून को आयोजित होने वाले योग प्रदर्शन के लिए जिला प्रशासन और आयुष विभाग ने स्थानीय तुकोजी राव पवार स्टेडियम में योगाभ्यास में सैकड़ों लोगों ने हिस्सा लिया। मुरैना जिले की ग्राम पंचायत सिकरोदा के रामरतन सिंह का पुरा में आज दोपहर आग लगने से आधा दर्जन से अधिक किसान प्रभावित हुए हैं। आग लगने का कारण अज्ञात होना बताया गया है। नर्मदा बचाओ आंदोलन की नेत्री मेघा पाटकर ने आज से धार जिले की चिखलदा के खेड़ा में अनिश्चितकाल हड़ताल प्रारंभ की है। पाटकर का कहना है कि अभी तक संपूर्ण पुनर्वास नहीं हुआ है। उन्होंने बांध के जलस्तर को 122 मीटर तक ही सीमित किए जाने की मांग दोहराई है। नर्मदापुरम जिले में 16 जून से 15 अगस्त तक मछलियों के शिकार को रोकने और बंद करने हेतु रोकने बंद ऋतु घोषित किया गया है। और टीकमगढ़ शहर में पेयजल संकट दूर करने के लिए उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले के जमरार बांध से पानी छोड़ा गया।
अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI 18 जून को वाराणसी से पीएम किसान के तहत बीस हजार करोड़ रुपए की सत्रहवीं किस्त जारी करेंगे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा, शिप्रा तीर्थ परिक्रमा पुरातात्विक और आध्यात्मिक स्थलों के महत्व को सहेजने और संवारने का माध्यम बनेगी। केंद्रीय दूरसंचार मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने ग्वालियर में पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा का वर्चुअली शुभारंभ किया और जल गंगा संवर्धन अभियान के तहत प्रदेश में लगातार कार्यक्रमों का आयोजन जारी। इस बुलेटिन में इतना ही। अनुमति दीजिए। नमस्कार।